नमस्कार। बिग बॉस के इतिहास में सबसे विवादित कंटेस्ट के रूप में रहे स्वामी ओम का निधन हो गया है। वे काफ़ी समय से बीमार चल रहे थे, उनको कोरोना भी हुआ था और वे दिल्ली के एम्स में भर्ती थे। खबरों के मुताबिक उनका आधा शरीर पैरालाइज्ड हो गया। स्वामी ओम ने बिग बॉस के दसवें सीजन में हिस्सा लिया था। अपनी बचकानी और घटिया बातों से स्वामी ओम ने बिग बॉस में सभी घर वालों को नाक में दम कर दिया था। बिग बॉस के दसवें सीजन में लड़कियों के लिए अपमानजनक बात करते हुए स्वामी ओम ने सभी हदें पार कर दी थी। हद तो तब हो गई जब स्वामी ओम ने बानी जे पर अपनी पेशाब फेंक दी थी। उनकी इस हरकत से सभी घर वाले काफ़ी खपा हुए और बाद में उन्हें सलमान खान ने फटकार लगाकर घर से बाहर निकाल दिया था। जी न्यूज़ की खबरों के मुताबिक तिरसठ साल के स्वामी ओम ने दिल्ली में आखिरी सांस ली और उनका अंतिम संस्कार बुधवार को दिल्ली के निगम बोध घाट पर किया जाएगा। वहीं बॉलीवुड से दूसरी खबर यह है कि कंगना और दिलजीत के बारे में है। आपको भी पता होगा कि कंगना और दिलजीत के मध्य सोशल मीडिया पर एक दूसरे पर नोकझोंक चलती रहती है। पॉप सिंगर रिहाना के Kisan aandolan को समर्थन करने के बाद कंगना ने उनको बेवकूफ़ बताया था। हालांकि इसके बाद कंगना को ट्रोल किया जा रहा है। अब इन सबके बीच दिलजीत ने भी कंगना की तुलना छिपकली से कर दी है। हालांकि उन्होंने इस पोस्ट में, पोस्ट में कंगना को टैग नहीं किया, लेकिन यह पोस्ट कंगना के रिएक्शन के बाद ही आई है। दिलजीत ने पंजाबी में जो ट्वीट किया है उसमें एक कहावत लिखी है, जात दी कोड़ है किरली सातिरों को जफ्फे। दिलजीत ने यह लिखा और जिसके बाद लोग, कुछ लोगों ने उनके इसका मतलब भी पूछा। हालांकि दिलजीत के बाकी फैंस ने इसका मतलब भी शेयर किया। एक यूजर ने लिखा है, जब कम क्षमता वाला व्यक्ति अपनी पहुंच से परे किसी चीज़ की आकांक्षा करने की कोशिश कर रहा हो, ठीक उसी तरह जैसे कोई छिपकली छत की पिलर बीम से चिपकने की फिराक में हो। माना जा रहा है कि दिलजीत ने यह छिपकली तुल, छिपकली की तुलना कंगना से की है। वहीं तीसरी खबर यह है कि पाकिस्तानी पोर्न स्टार मिया खलीफा ने भी किसानों का समर्थन किया है। रिहाना, Greta Thunberg के बाद पोर्न स्टार मिया खलीफा ने भी Kisan aandolan के बारे में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में लिखा है। मिया ने एक फोटो शेयर कर शेयर किया और लिखा है, पेड एक्ट्रेस कास्टिंग डायरेक्टर्स को कहना मुझे उम्मीद है कि अवार्ड सीजन के दौरान उनकी अनदेखी नहीं की जाएगी। मैं किसानों के साथ खड़ी हूँ और किसानों के इस आंदोलन का समर्थन करती हूँ। वहीं इन सब खबरों के बीच राज्यसभा सांसद कांग्रेस के दीपेंद्र एस हुड्डा ने कंगना का ट्विटर अकाउंट बैन करने की मांग की है। दीपेंद्र ने लिखा है कि मैं ट्विटर इंडिया से अपील करता हूं कि वह कंगना का अकाउंट तुरंत ब्लॉक करे। उनका यह ट्वीट हरियाणा में इंटरनेट पर प्रतिबंध के एक पोस्ट के जवाब में है। हरियाणा में शांतिपूर्ण ढंग से आंदोलन किसानों को आतंकवादी कहना अत्यधिक भड़काऊ और घृणास्पद है। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि ये किसान सबसे बड़े देशभक्त है और ऐसे लोगों का अकाउंट तुरंत बंद कर देना चाहिए जो लोगों को भड़काने का काम करते हैं। ऐसी ही बॉलीवुड की तमाम खबर देखने के लिए हमारे चैनल नमस्ते INDIA को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए नमस्ते INDIA परिवार के साथ।